लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए बलेवुड के महानायक अमिता बच्चन के बेटे अभिशेक बच्चन की पतनी एश्वर या राय बच्चन है यह जोडी बलेवुड की फेवरिट जोडियों में से एक है हाला कि एक समय था जब रानी मुखर जी बच्चन परिवार की बहु बनने वाली थी अभिशेक बच्चन और रानी मुखर जी ने फिल्म बन्टी और बबली जैसी सुपर हिट फिल्में की इसी दोरान दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे ऐसा कहा जाता है कि जया बच्चन भी रानी मुखर जी को पसंद करने लगी थी लेकिन जया बच्चन ही अभिशेक और रानी मुखर जी के ब्रेक अप की वज़े बनी रानी और जया बच्चन को फिल्म लागा चुनरी में दा के लिए कास्ट किया गया इस फिल्म के दोरान दोनों के बीच अकसर बहस होती रहती थी इस वज़े से जया बच्चन रानी मुखर जी को नाप संद करने लगी ऐसा कहा जाता है कि जया बच्चन ने रानी के बारे में कुछ ऐसी बातें बोली थी जो रानी को पसंद नहीं आई इस वज़े से रानी और अभिशेक के रिष्टे पर बुरा असर पड़ा और दोनों अलग हो गए बाद में अभिशेक बच्चन ने आश्वर या राहे के साथ शादी कर ली तो वही रानी मुखर जी ने आदित्य चोपणा को अपना पती बना लिया आज दोनों अपनी अपनी जिन्दगी में खुश है